खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABP News, आपके साथ हूं मैं रुबिका लियाकत। मास्टर स्ट्रोक में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति के लिहाज से भारत और पाकिस्तान दोनों के लिए बहुत बड़ा दिन है। बस फर्क यह है कि भारत को दो मोर्चों पर जीत मिली है और पाकिस्तान को करारी हार। भारतीय नेवी के पूर्व अफसर kulbhushan jadhav पर 3 साल पहले पाकिस्तान ने जो अत्याचार किए थे उनकी सजा उसे यानी पाकिस्तान को आज मिल गई। दुनिया की सबसे बड़ी अदालत से पाकिस्तान को हार मिली है। ये फैसला हर लिहाज से बहुत बड़ा है। और दूसरी तरफ आज पाकिस्तान को आतंकवादी हाफिज सईद को एक बार फिर से गिरफ्तार करना पड़ा है। हमने आज मास्टर स्ट्रोक के इन दोनों बड़ी खबरों पर धारदार रिपोर्ट तैयार की है। लेकिन पहले बात कुलभूषण की। कुलभूषण जाधव पर पाकिस्तान के झूठ का आज इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने पर्दाफाश कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय अदालत के 42 पन्नों के फैसले में पाकिस्तान के लिए शर्म के सिवाय और कुछ नहीं है। अदालत के 16 में से 15 जजेस ने इस बेंच के भारत के पक्ष में फैसला सुनाया। यहां तक कि ICJ के वाइस प्रेसिडेंट चीन की जो जज है सुई हैंकिंग, उन्होंने भी भारत के पक्ष में ही फैसला सुनाया। पाकिस्तान के पक्ष में सिर्फ उनके ही यानी पाकिस्तान ही के एडहॉक जज, उन्होंने इसमें अपनी सहमति नहीं दी है। ये पूरी रिपोर्ट आपको दिखाए उससे पहले आप 5 हेडलाइंस जान लीजिए। कुलभूषण जाधव के मामले में 15-1 से भारत के पक्ष में अंतर्राष्ट्रीय अदालत का फैसला आया। कुलभूषण की फांसी पर रोक लगाई गई। कुलभूषण जाधव के लिए पाकिस्तान को देना होगा काउंसलर एक्सेस। पाकिस्तान को वियना संधि के उल्लंघन का दोषी भी पाया गया है। अदालत के फैसले के बाद the Hague से लेकर मुंबई तक जश्न का माहौल है। अंतर्राष्ट्रीय अदालत के बाहर पहुंचे थे कई सारे भारतीय। फैसले के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट किया, लिखा, सच और न्याय की जीत हुई, कुलभूषण को इंसाफ मिलेगा। पूर्व विदेश मंत्री sushma swaraj ने फैसले का स्वागत किया, ट्वीट किया, ये भारत की एक महान जीत है।
भारत मां की यही जय जयकार आज पूरी दुनिया में हो रही है। दुनिया की सबसे बड़ी अदालत में आज पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी है।
The court need not
The Hague के समयानुसार 3 बजे और भारत के समय के मुताबिक शाम को ठीक 6:30 बजे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अध्यक्ष जज अब्दुल कावी अहमद यूसुफ ने फैसला पढ़ना शुरू किया।
Pakistan contain three conditions
लेकिन ICJ के सूत्रों से यह पहले ही पता चल गया था कि फैसला भारत के पक्ष में है।
as well. The court notes that Pakistan acknowledges that the appropriate remedy in the present case would be effective review and reconsideration of the conviction.
तो सबसे पहले सिलसिलेवार तरीके से यह समझिए कि भारत की कैसे जीत हुई, और इसमें भी पहले आपको यह बताते हैं कि पाकिस्तान को कैसे वियना संधि के उल्लंघन का दोषी पाया गया। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है, kulbhushan jadhav को बिना किसी देरी के उनके अधिकारों के बारे में नहीं बताकर पाकिस्तान ने वियना संधि के अनुच्छेद 36 का उल्लंघन किया है। अदालत ने कहा कि पाकिस्तान ने kulbhushan jadhav को कॉन्सुलर एक्सेस नहीं दिया और इस तरह से पाकिस्तान ने वियना संधि के आर्टिकल 36 का उल्लंघन किया। पाकिस्तान ने भारत को kulbhushan jadhav से मिलने, बात करने और न्यायिक प्रतिनिधित्व करने से भी रोका और यह भी वियना संधि का उल्लंघन है। अदालत ने यह आदेश दिया कि पाकिस्तान तुरंत प्रभाव से kulbhushan jadhav को उनके अधिकारों के बारे में बताए और उन्हें कॉन्सुलर एक्सेस दे ताकि भारतीय अधिकारी उनसे मिल सकें। अदालत ने यह भी कहा कि पाकिस्तान kulbhushan jadhav को दी गई फांसी की सजा पर जरूर पुनर्विचार करे। यानी एक तरह से फिलहाल kulbhushan jadhav की फांसी पर रोक लगा दी गई है।
Pakistan has raised three objections to the admissibility of India's application. These objections are based on India's alleged abuse of process, abuse of rights, and unlawful conduct. The court addresses each of these objections in turn.
The Hague के इस इंटरनेशनल कोर्ट में कुल 16 जज होते हैं, जिनमें से 15 जजों ने भारत के पक्ष में फैसला दिया। सिर्फ एक जज इस फैसले के खिलाफ थे और ये हैं ICJ में एडहॉक पर काम कर रहे पाकिस्तानी जज तसद्दुक हुसैन जिलानी, जो पाकिस्तान के पूर्व चीफ जस्टिस भी हैं।
और अब सीधा हम हेग चलेंगे क्योंकि वहां मेरे सहयोगी प्रणय उपाध्याय मौजूद हैं। प्रणय से ये समझना जरूरी है कि अब आगे क्या होगा। ये समझना इसलिए जरूरी है क्योंकि पहले भी कुछ एक इंस्टेंसेस ऐसे रहे हैं जिनमें ICJ के फैसलों का दुनिया के कुछ देशों ने नहीं स्वागत किया या वो नहीं माने हैं। अगर पाकिस्तान ऐसा करता है तो फिर क्या होगा? प्रणय, अमेरिका उसमें लिस्ट में पहले नंबर पर आता है, आप जानते हैं, रशिया भी है और मेरे ख्याल से चाइना भी है। जब फैसले को उन्होंने नकार दिया था, क्या पाकिस्तान ये हैसियत रखता है कि ये काम कर पाए?
रूबिका, पाकिस्तान के लिए इस फैसले को न मानने जैसा कदम उठाना बेहद मुश्किल होगा, लगभग असंभव है, क्योंकि इस में आपने जो नाम गिनाए हैं, चाहे अमेरिका का हो या दोनों केसेस हो, अवीना केस या लगार्ड केस का मामला हो, ये नहीं भूलना चाहिए कि अमेरिका जो है वो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद P5 का मेंबर है और उसके पास वीटो पावर है, क्योंकि इस अदालत, ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है, इसके खिलाफ अपील का कोई मैकेनिज्म नहीं है। इसके अगर फैसले से आप असंतुष्ट हैं तो इस मामले को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में ले जाना होगा और शायद वो पाकिस्तान के बूते की बात नहीं कि वो इस मामले को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में लेके जाए। और जहां तक पाकिस्तान की प्रतिक्रिया भी अगर आप देखें, पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल अब अनवर मंसूर यहां से बाहर आए हों या पाकिस्तानी विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता फैसल महमूद जब बाहर आए, तब उन्होंने भी यही इंडिकेट किया है कि पाकिस्तान इस फैसले को मानेगा। कहीं ये नहीं कहा उन्होंने कि पाकिस्तान इसकी अवहेलना कर रहा है, ऐसे नहीं मानेगा, क्योंकि दो बड़े जो काउंट हैं जिसके ऊपर पाकिस्तान ये कह रहा है कि उसके दलील की जीत हुई है, वो यही कि एक तो kulbhushan jadhav रिलीज नहीं होता है और दूसरी बात यह है कि उसको रीट्राई करने का जो प्रोसीजर है वो पाकिस्तान अपने यहाँ तय करेगा। लेकिन पांच बड़ी बातें हैं रूबिका, जिनके ऊपर भारत कहा जा सकता है कि भारत की दलीलों की बहुत बड़ी जीत हुई है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के अंदर। सबसे पहली बात, इस अदालत का जुरिस्डिक्शन है। पाकिस्तान ने जो दलीलें सारे पूरे करीब 26 महीनों की जो कानूनी लड़ाई इस अदालत के अंदर चली, उसमें पाकिस्तान लगातार यही कहता रहा कि भारत का कोई केस नहीं बनता, उसकी एडमिसिबिलिटी नहीं है। अदालत ने माना आज अपने फैसले में कि भारत के केस की एडमिसिबिलिटी है। इसके अलावा वियना कन्वेंशन, जो प्रमुख दलील रूबिका भारत की थी, वो वियना कन्वेंशन, जी बिल्कुल
और वो भी 15-1 से है। प्रणय, मैं रोक रही हूँ बीच में, हाँ, इसलिए क्योंकि हाँ, वो 5 बातें आप एक बार बता दीजिए और उसके बाद मैं अगले रिपोर्ट के आगे बढ़ूंगी।
जी।
आप पहले वो 5 बातें बता दीजिए।
पहली बात जुरिस्डिक्शन, दूसरी बात एडमिसिबिलिटी, तीसरी सबसे बड़ी बात कि वियना कन्वेंशन का पाकिस्तान ने उल्लंघन किया। पाकिस्तान लगातार यह कह रहा था कि वियना कन्वेंशन में वो स्पाई का केस को एक्सेप्शन बनाने की कोशिश कर रहा था। पाकिस्तान के इस दलील को पूरी तरह से खारिज किया है। इसके अलावा International Covenant of Civil and Political Rights का भी हवाला भारत ने दिया था, उस दलील को भी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस ने स्वीकार किया है। और पांचवी सबसे महत्वपूर्ण बात जिसका आपने भी रेफरेंस दिया, 15 बनाम 1, यानी एक एडहॉक जज जिसे पाकिस्तान ने केवल इस फैसले के लिए इस बेंच के अंदर बैठवाया था, उसे यह शायद शक था कि उसके हितों की रक्षा न हो पाए। लेकिन अगर आप देखें यूनानिमस जो परमानेंट 15 मेंबर हैं इस बेंच के, उन सभी देशों के जजेस ने एक मत से यह फैसला दिया है कि भारत की दलीलों में दम है, भारत ने जो बातें कही उसके अंदर तर्क है और लिहाजा पाकिस्तान को काउंसलर एक्सेस इमीडिएटली देना चाहिए kulbhushan jadhav को। इसके अलावा उसका रीट्रायल होना चाहिए और रीट्रायल भी पाकिस्तान को मिलिट्री कोर्ट में अब वो नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान में अब मिलिट्री कोर्ट्स भी एग्जिस्ट नहीं करती, वो खत्म हो चुकी हैं।
बिल्कुल सही।
ऐसे में अब हाई कोर्ट खुली अदालत के अंदर इस मामले की सुनवाई करना पाकिस्तान की मजबूरी होगी और अंतर्राष्ट्रीय जिम्मेदारी और जवाबदेही भी।
मतलब पुनर्विचार भी करना होगा और गहन समीक्षा भी इस केस की करनी होगी पाकिस्तान को, अगर दो शब्दों में पूरा मामला समझना हो तो। प्रणय बने रहिएगा। ये तो आपने समझा लिया कि इस मसले में अब आगे क्या होने वाला है, लेकिन अब ये देखना जरूरी है कि अंतर्राष्ट्रीय अदालत के फैसले के बाद देश में क्या माहौल है। The Hague से लेकर मुंबई तक जश्न मन रहा है और सभी लोग इसे भारत की महान जीत बता रहे हैं।
पाकिस्तान की बदतमीजी की इंतहा यह थी कि बीते 3 सालों में अब तक भारत ने करीब 30 बार कॉन्सुलर एक्सेस मांगी, लेकिन पाकिस्तान ने इनकार कर दिया। The Hague में इंटरनेशनल कोर्ट के बाहर आज बहुत से भारतीय मौजूद थे और खास तौर पर महाराष्ट्र से भी भारतीय यहां पहुंचे हुए थे। जैसे ही फैसला भारत के पक्ष में आया, तुरंत ही यहां भारतीयों ने जश्न मनाना शुरू कर दिया।
भारत माता की, भारत माता की।
हम लोग पीस पैलेस के बाहर खड़े हुए हैं इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के, और यहाँ पर बड़ी तादाद में लोग इकट्ठा हो गए हैं। भारतीय मूल के नागरिक हैं, कुछ यहाँ के रहने वाले हैं।
हम लोग kulbhushan jadhav और उनके परिवारजनों को हार्दिक शुभकामनाएं देते हैं। एक आदमी के लिए भारत सरकार ने दिखा दिया कि वो जान लगा देगी, भले वो आदमी पाकिस्तान हो, उसकी जेल में हो, उसका सेंटेंस रुकवा देगी और पूरे दम के साथ विजय दिलाएगी।
सभी जानते हैं कि पाकिस्तान की जो औकात है, आज उसको अपना पता चला होगा कि मेरी औकात कितनी है और भारत क्या है। आज विश्व में अपना नाम गर्व से ऊंचा किया हुआ है। तो ये हमारे लिए।
ये न्याय की जीत है, ये अच्छाई की जीत है, ये भारत की जीत है, ये जाधव जी की केस है, ये सच्चाई की जीत है। That's all I will say. And Bharat माता की, भारत माता की, भारत माता की।
जश्न ICJ के बाहर भी मन रहा था तो मुंबई में kulbhushan jadhav के घर पर भी। यह मुंबई का पवई इलाका है जहां kulbhushan jadhav का घर है। फैसले के बाद लोगों ने पटाखे फोड़े और लड्डू बांटकर जश्न मनाया।
कोर्ट ने, अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसे तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करते हैं उनका, और पाकिस्तान को भी हम चाहते हैं कि वो पाक निर्णय करें।
जी को हम बहुत अच्छे से जानते थे और हमारी दिली तमन्ना थी कि वो जल्दी आ जाए।
आज भारतीयों के लिए, सारे देशवासियों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है और ये भारत की बहुत बड़ी जीत हुई है। आज वो भारत को बदनाम करने की जो साजिश कर रहा था, आज उसमें पाकिस्तान की पोल खुली है। हम सारे भारतीय खुश हैं और बेसब्री से kulbhushan jadhav जी का इंतजार कर रहे हैं कि वो कब हमारे देश अपने घर वापस आए, हमारे पवई वापस आए। हमारे लिए बहुत खुशी की बात है।
पूर्व विदेश मंत्री sushma swaraj ने भी ट्वीट किया, लिखा,
kulbhushan jadhav के मामले में आए अंतर्राष्ट्रीय अदालत के फैसले का मैं पूरे दिल से स्वागत करती हूँ। ये भारत के लिए एक महान जीत है। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जाधव का केस ICJ के समक्ष ले जाने की पहल करने के लिए धन्यवाद देती हूँ। मैं Harish Salve का ICJ में भारत का पक्ष मजबूती और सफलता से रखने के लिए शुक्रिया अदा करती हूँ।
बहुत अच्छी खबर अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट से आई है, क्योंकि इसमें जो काउंसलर एक्सेस भी नहीं दे रहे थे वो भी अब कुलभूषण को मिलेगा। कुलभूषण पर जिस तरह से पाकिस्तान ने गलत कार्रवाई करके काम किया है, तो अंतर्राष्ट्रीय मंच के सामने वो रोज, तो मुझे लगता है आखिर न्याय मिलेगा और वो भी जल्दी मिलेगा।
कि अगर जब ये रीट्रायल होगा तो kulbhushan jadhav बिल्कुल अकेले नहीं होंगे, उनको भारत सरकार की ओर, भारत सरकार का कॉन्सुलर एक्सेस मिलेगा, ताकि कुछ उनको अपनी केस की पैरवी में या कुछ उसकी प्रिपरेशन में जितनी भी मदद भारत सरकार कर सकेगी वो कर सकेगी। तो ये एक राहत है।
पाकिस्तान के लिए अब इस फैसले की खुली अवहेलना करना बेहद मुश्किल होगा। अदालत का फैसला बाध्यकारी है और इस फैसले के खिलाफ अपील या समीक्षा की सूरत निकालना बेहद कठिन है। इसके खिलाफ अपील के लिए भी पाकिस्तान को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का ही दरवाजा खटखटाना होगा।
और आज असल मानों में अगर किसी ने मास्टर स्ट्रोक लगाया है तो वो है former solicitor general Harish Salve, जो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। सीधा वहीं का रुख करते हैं।
Construing the Vienna Convention, the ICCPR, the Covenant on Civil and Political Rights, must inform its interpretation. All this has led to the court giving us the final relief. We had ambitiously asked for annulment. The court said we can't annul, but they have said that Pakistan has to do everything to make the Vienna Convention right a living reality. They have to allow review and reconsideration. They have rejected the argument that clemency is a form of review and reconsideration. They have not accepted the argument that resort to judicial review in Pakistan courts is good enough. And that is why they have said that you must allow review and reconsideration. As I read the judgment, the critical point of review and reconsideration is that he has to be allowed consular access, he has to be allowed, and the review and reconsideration must take into account the potential prejudice caused to him, the implications of his evidence, and his right to defense. And it is only such review and reconsideration where we or our consulate will not only be allowed to meet him, discuss with him, see the papers, examine the evidence against him, but also arrange for his legal representation.
तो पाकिस्तान ने कुलभूषण को मोहरा बनाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत को नीचा दिखाने की साजिश रची थी। कुलभूषण से जबरदस्ती कबूलनामे का वीडियो बनाकर पाकिस्तान ने उम्मीद जताई थी कि वो भारत को बदनाम करेगा, लेकिन नतीजा ठीक उल्टा हुआ। अब अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पाकिस्तान की किरकिरी हो रही है। ये अलग बात है कि पाकिस्तान 15-1 के बहुमत से लिए गए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के फैसले को भी अपनी जीत के तौर पर दिखा रहा है। मास्टर स्ट्रोक, पहले आतंक पर साख गिरी, अब जाधव पर पाक की किरकिरी।